Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए सामान्य Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम UPSI के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होइएगा, क्योंकि डेली बेसिस में आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। आप सभी लोग जानते हैं मैं टॉपिक वाइज Hindi भी आपको कवर करवा रहा हूँ। टॉपिक वाइज वीडियो बनाने के लिए थोड़ा सा समय लगता है, क्योंकि जो टॉपिक मुझे पढ़ाना होता है उसके लिए मुझे टाइपिंग वाइपिंग करना होती है, तो इसलिए वो वीडियोस आपकी कंटिन्यू रहेंगी। आप ये नहीं समझिए कि मैं आप लोगों को वो कंप्लीट नहीं करवाऊंगा। बिल्कुल आपकी Hindi बिल्कुल पूरी टॉपिक वाइज कंप्लीट होगी, जैसे पॉलिटी कंप्लीट हो गई। जिन बच्चों ने पॉलिटी नहीं देखी हो तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से जाके पॉलिटी को कंप्लीट कर लीजिए। और पॉलिटी की मैं डेली बेसिस पे प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवा रहा हूँ, उसको कंप्लीट कीजिए, ठीक है। और मैथ की भी वीडियो आएंगी आपकी, बिल्कुल परेशान नहीं होना। पहला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिख रहा होगा, निम्नलिखित में से कौन सा अरबी भाषा का शब्द है? जल्दी बताओ, अरबी भाषा का शब्द आपको बताना है, कौन सा अरबी भाषा का शब्द है? तो गिरफ्तार, गिरफ्तार शब्द जो है वो सर एक अरबी भाषा का शब्द है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पूर्वी Hindi विकसित हुई किस अपभ्रंश से? पूर्वी Hindi जो है वो किस अपभ्रंश से विकसित हुई? तो आपका सही आंसर हो जाएगा अर्धमागधी अपभ्रंश। मध्य भारतीय आर्य परिवार की भाषा अर्धमागधी अपभ्रंश संस्कृत और आधुनिक भारतीय भाषाओं के बीच की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। यह भाषा प्राचीन काल में मगध की साहित्यिक एवं बोलचाल की भाषा थी। जैन धर्म के जो 24वें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी, उन्हीं ने ही इसी भाषा को अपने उपदेश में यूज किया और आगे चलकर महावीर के शिष्यों ने महावीर के उपदेशों का संग्रह अर्धमागधी में किया, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन 3 से 5 तक आपको क्या करना है? हाँ, संधि विच्छेद करना है। पावन का आपको संधि विच्छेद बताना है। क्वेश्चन नंबर 3, पावन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? प प्लस अन, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आपकी अयादि संधि होगी, क्योंकि यहाँ पर अ और यहाँ पर आपका आ मिलके क्या बना देंगे? आओ। तो जब ये बन जाता है तो वहाँ अयादि संधि हो जाती है। संधि पढ़ाऊंगा तो और अच्छे से समझाऊंगा। परंतु में कौन सी संधि है या संधि विच्छेद आपको करना है, संधि कौन सी है वो भी बता दूंगा। तो परंतु में आपकी कौन सी संधि हो जाएगी सर? दीर्घ संधि हो जाएगी। कैसे? तो यहाँ पर देखो परम प्लस तू, इसका क्या हो जाएगा? ये संधि विच्छेद हो जाएगा। जब दो समान, चाहे वह ह्रस्व स्वर हो या दीर्घ स्वर हो, एक ह्रस्व स्वर और दूसरा दीर्घ स्वर हो, तो उनके स्थान पर दीर्घ स्वर हो जाता है, तो वहां पर आपका दीर्घ संधि होती है। निरंतर में आपको बताना है कि कौन सी संधि विच्छेद क्या होगा।
निरंतर का संधि विच्छेद, तो निरंतर का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? निहि प्लस अंतर, और जहां विसर्ग लग जाता है वहां विसर्ग संधि होती है। रंग शब्द से क्रिया बनती है कौन सी? क्रिया चैप्टर आपका नेक्स्ट है। संज्ञा पढ़ा चुका हूँ, सर्वनाम पढ़ा चुका हूँ, और विशेषण में भी मैंने आपको पढ़ा दिया, वर्णमाला भी मैंने आपको पढ़ा दी। संज्ञा शब्द, संज्ञा ये क्रिया चैप्टर आपका अगला चैप्टर है, ठीक है। तो रंग शब्द से क्रिया बनती है कौन सी? तो सही आंसर हो जाएगा आपका रंगना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित वर्ग में से एक शब्द वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध यानी कि गलत है। अशुद्ध वर्तनी को चिन्हित कीजिए, कौन सा गलत है। क्वेश्चन नंबर 7, तो आपका सही आंसर हो जाएगा प्रतिज्ञा। इसमें बड़ी ई की मात्रा दी हुई है जबकि छोटी ई की मात्रा लगती है इस प्रकार से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए वाक्यों में कारक बताइए। झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, तो यहाँ पर कौन सा कारक होगा, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर जो आपका कारक हो जाएगा वह हो जाएगा आपका संबंध कारक, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संज्ञा आदि शब्दों के जिस रूप से किसी एक वस्तु का दूसरी वस्तु से संबंध प्रकट हो तो वहाँ संबंध कारक होता है, ठीक है। देखो झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था तो दोनों के बीच संबंध स्पष्ट हो रहा, तो इसलिए यहाँ पर संबंध कारक है। जबकि संबंध कारक की जो पहचान है उसमें का की के रा री रे नानी ने शब्द आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ऐसा है नहीं है, तो फिर भी यहाँ पर संबंध कारक का उदाहरण है। मैं काम से जा रहा हूँ, वाक्य में बताना है कौन सा कारक है, जल्दी बताओ। से कारक चिन्ह, कर्ता ने कर्म को करण से, तो करण से कारक चिन्ह आपका पहले ही में यूज होगा, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। और मैं काम से जा रहा हूँ तो जो भी होगा वो खुद जाएगा ना, तो जब से कारक चिन्ह जुड़ने के लिए यूज होता है तो करण कारक होता है, और अलग होने के लिए यूज होता है तो अपादान कारक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपसे टेलीफोन पर मिलूंगा, इसमें कौन सा कारक है? आपसे टेलीफोन पर मिलूंगा, अब देखो पर कारक चिन्ह है और पर कारक चिन्ह किस में आता है, जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, अधिकरण कारक। आप करोगे ऐसे, एग्जामिनर करेगा ऐसे। क्यों? क्योंकि भैया करण कारक होगा इसमें। कैसे? करण कारक का अर्थ ही होता है साधन या माध्यम। करण कारक का क्या अर्थ होता है? साधन या माध्यम। और जिस साधन से अथवा जिसके द्वारा क्रिया पूरी की जाती है तो वहाँ करण कारक होता है। टेलीफोन के द्वारा या टेलीफोन साधन से क्रिया पूरी कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर आपका करण कारक होगा। जब कारक पढ़ाऊंगा अच्छे से तो आपको वो भी समझाऊंगा, तो फिलहाल दूसरा ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बे उपसर्ग का प्रयोग कहाँ अनुचित है, गलत है? जहाँ बे उपसर्ग का प्रयोग नहीं होगा।
तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? बेफजूल, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, डेली बेसिस पे मैं सुबह 11 बजे अनअकैडमी पर स्पेशल क्लास लेता हूं। स्पेशल क्लास आपकी जानकारी के लिए बता दूं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, कोई पैसा नहीं देने है। पूरा Hindi आपको टॉपिक वाइज विथ प्रैक्टिस वहाँ कवर करवा रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप चाहते हैं कि यूपीएसआई में 80 में से 100 में से आपके 80 प्लस नंबर आएँ तो अनअकैडमी पे आ जाओ। अगर आपने अनअकैडमी के ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं करा तो डाउनलोड कर लो, क्लास अनलॉक कर लेना। क्लास के अनलॉक करने के लिए जो कोड है Indianstudy अप्लाई कीजिएगा तो आपकी क्लास अनलॉक हो जाएगी। रोज़ सुबह 11 बजे क्लास चलती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि डेली बेसिस पे आपकी जो उत्तर प्रदेश के अंतर्गत जितने भी एग्ज़ाम हैं आगामी, उनसे संबंधित आपकी क्लास चल रही है अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर। और ये जो आपका कोर्स है फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स है, 60 डेज़ का टारगेट बैच है यूपीपीएससी प्रीलिम्स जीएस एग्ज़ाम के लिए 2021 के लिए, जिसमें अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर आपको अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। सबसे अच्छी बात है अनअकैडमी की, मैंने आपको बता दिया, यूपी SSSC category के अंतर्गत कोई भी कोर्स परचेस कर लो, जितने भी बैचेस वहाँ चलाए जा रहे होंगे सारे बैचेस को आप एक्सेस कर पाएंगे, भले ही चाहे यूपीएसआई का बैच हो, यूपी लेखपाल का बैच हो या यूपी SSSC का बैच हो, किसी का भी बैच आप एक्सेस कर सकते हैं केवल एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो देर किस बात की है, सब्सक्रिप्शन को परचेस कीजिए, रेफरल कोड की जगह अपने चैनल का नाम Indianstudy अप्लाई कीजिएगा तो इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। अब देख लेते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन। उपसर्ग रहित आपको शब्द बताना है जिसमें उपसर्ग है ही नहीं है, क्वेश्चन नंबर 12। तो उपसर्ग रहित शब्द कौन सा हो जाएगा? सुखी। सुखू में कोई उपसर्ग नहीं है, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदैव एक वचन में प्रयुक्त किया जाता है? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कौन सा शब्द हमेशा एक वचन के रूप में प्रयोग किया जाता है? आग। आग को सदैव एक वचन के रूप में प्रयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? पुल्लिंग नहीं है, जल्दी बताओ कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? गाय। गाय शब्द जो है वो एक स्त्रीलिंग का उदाहरण है, आप सभी लोग जानते हैं, पहला ऑप्शन करेक्ट। कौन Hindi की उपभाषा नहीं है? Hindi की उपभाषा कौन सी नहीं है? पूर्वी Hindi है, राजस्थानी है, पश्चिमी Hindi, मराठी, ये Hindi की उपभाषा नहीं है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सहचर का समानार्थक शब्द आपको बताना है कि सहचर का समानार्थक शब्द क्या होगा। तो सहचर का समानार्थक शब्द क्या हो जाएगा? सखा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। विभावरी का आपको समानार्थक शब्द बताना है, विभावरी का समानार्थक शब्द क्या होगा? Question number 20। तो विभावरी का समानार्थक शब्द क्या हो जाएगा सर? निशा, चौथा ऑप्शन करेक्ट। क्या हो जाएगा? निशा। कृत्रिम का आपको विलोम शब्द बताना है कि कृत्रिम का विलोम शब्द क्या होगा सर?
तो कृत्रिम का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? प्राकृत, पहला ऑप्शन करेक्ट। अनुकूल शब्द का विलोम शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। अनुकूल शब्द का विलोम शब्द, अनुकूल शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो सही आंसर हो जाएगा प्रतिकूल, पहला ऑप्शन करेक्ट। समझाने की जरूरत नहीं है, याद करने वाले क्वेश्चन हैं। कृतज्ञ और कृतघ्न शब्द का सही अर्थ बताना है। कृतज्ञ और कृतघ्न का आपको सही अर्थ बताना है। देखो कृतज्ञ का मतलब होता है किए गए उपकार को मानने वाला, उसको बोलते हैं कृतज्ञ, और किए गए उपकार को ना मानने वाला उसको बोलते हैं कृतघ्न। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सिंपल है। पतंग के अर्थ क्या हैं? पतंग के अर्थ सूर और पक्षी होते हैं, सलभ टिड्डी होते हैं, चिंगारी धागे बांधकर उड़ाए जाने वाले कागज का खिलौना ये भी होते हैं। तो ये आपका उपरोक्त सभी जो है वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दानवीर में कौन सा समास है? दानवीर में कौन सा समास है? अब देखो दानवीर का समास विग्रह करो, दान में वीर और मैं कारक चिन्ह आ गया, और जहां कारक चिन्हों का बोध होता है वहां अपने आप ही तत्पुरुष समास हो जाता है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। जानकारी के लिए समझा रहा हूं अभी, लेकिन समास पढ़ाऊंगा अच्छे से तो और अच्छे से समझ में आएगा। सूर्योदय हुआ और चिड़िया चहचहाने लगी, यह किस तरह का वाक्य है? क्वेश्चन नंबर 26, यह किस तरह का वाक्य है? तो ये एक संयुक्त वाक्य है। कैसा वाक्य है सर? संयुक्त वाक्य। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सदा सच बोलना चाहिए, यह किस प्रकार का वाक्य भेद है? यह किस प्रकार का वाक्य भेद है? सदा सच बोलना चाहिए, तो सही आंसर हो जाएगा आपका इच्छावाचक, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा सर? दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद बताएं, ये किस प्रकार का वाक्य है? तो ये आपका इच्छावाचक वाक्य एक, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 29 से 30 तक आपको क्या करना है, एक सेंटेंस है उसको चार भागों में विभक्त कर दिया है, जिस पार्ट में या जिस पार्ट में गलती है वही भाग आपको बताना है। हम मंदिर के अंदर गए तो वहाँ बहुत भीड़ थी, तो जल्दी बताइए। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हम मंदिर के अंदर पहुँचे, गए की जगह पहुँचे स्थान पहुँचे को आएगा, ठीक है, तो गए आपका गलत है, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नए कवियों ने परंपरा से हटकर कविता को नए धरातल पर सम्मानित किया है, इसके किस पार्ट में गलती है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। देखो जो सम्मानित है ना, सम्मानित नहीं आएगा, सम्मानित की जगह प्रस्तुत आएगा। कैसे? नए कवियों ने परंपरा से हटकर कविता को नए धरातल पर प्रस्तुत किया है, ना कि सम्मानित किया है। जो व्याकरण जानता उसको क्या बोलेंगे? वाक्यांशों के लिए एक शब्द, तो जो व्याकरण जानता उसको बोलते हैं हम व्याकरण। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। जो पृथ्वी से समृद्ध है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, उसको क्या बोलेंगे? जो पृथ्वी से समृद्ध है उसको क्या बोलेंगे?
तो सही आंसर हो जाएगा आपका पार्थिव, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृतवाच का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है? क्वेश्चन नंबर 33, किसमें कृतवाच का प्रयोग नहीं हुआ है? क्वेश्चन नंबर 33। अखबार पढ़े जाते हैं, यहाँ पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस वाक्य में कृतवाच का प्रयोग नहीं है, इसमें भाववाच्य है ना कि कृतवाच्य। वर्तमान फिल इन the blanks में भी महात्मा गांधी विचारों का महत्व है। वर्तमान व्यवस्था में भी महात्मा गांधी के विचारों का जो है वो महत्व है। पहला ऑप्शन करेक्ट। घुटने टेकना मुहावरे का सही अर्थ, सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो घुटने टेकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? अधीनता स्वीकार कर लेना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। ढिंडोरा पीटना मुहावरे का सही अर्थ बताना है। तो ढिंडोरा पीटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बातों को प्रचारित करना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा सर? चौथा ऑप्शन करेक्ट। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मोर मुकुटपति सोई। तो इस पंक्ति में कौन सा रस है? 37। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा श्रृंगार रस। कौन सा? श्रृंगार रस, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। चरण कमल बंदो हरि राई में कौन सा अलंकार है? क्वेश्चन नंबर 38, चरण कमल बंदो हरि राई। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा रूपक अलंकार, चौथा ऑप्शन करेक्ट। किस छंद में 6 चरण होते हैं? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी बताओ किस छंद में 6 चरण होते हैं? तो छपे छंद जो है इसमें 6 चरण होते हैं। क्या सर? छपे छंद जो है इसमें 6 चरण होते हैं और ये एक मात्रिक विषम छंद है, यानी कि विषम मात्रिक छंद है, इसमें 6 चरण होते हैं। प्रथम 4 चरण जो होते हैं वो रोला के और अंतिम जो चरण होते हैं वो उलाला के होते हैं, यानी कि जो छपे छंद जो है वो रोला और उलाला के मिलने से बनता है, ये भी याद कर लो, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सममात्रिक छंद का कौन सा उदाहरण है? कौन सा सममात्रिक छंद का उदाहरण है? दोहा, सोरठा, चौपाई या सभी? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कौन सा सममात्रिक छंद का उदाहरण है। तो दोस्तों ये थे 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जैसा कि आपके एग्जाम UPSI में आने हैं। वीडियो कैसी लगी? तो 500 लाइक का टारगेट अगर आप कंप्लीट कर दोगे तो समझ जाऊंगा कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी। तो दोस्तों वीडियो फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।